नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Bihar विधानसभा के चुनाव में अभी साल भर का समय बाकी है, पर राजनीतिक दलों की सक्रियता अभी से बढ़ चुकी है। पिछले ही महीने 24 अगस्त को जेडीयू ने अपनी प्रदेश कमेटी का पुनर्गठन किया तो आरजेडी ने अपने सांसदों, विधायकों के साथ बुधवार को बैठक भी की है। भाजपा ने भी सदस्यता अभियान के बहाने मंगलवार को अपने तमाम सांसदों, विधायकों को जुटाया। तीनों दलों के काम विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखकर ही किए गए। साल भर से पहले से चुनाव की तैयारी में सियासी दलों का लगना अचंभित करता है। इससे एक बात तो स्पष्ट समझ में आती है कि सभी दल अपनी अपनी ताकत बढ़ाने की कवायद कर रहे हैं। आरजेडी इस बार कुछ अधिक ही उत्साहित है। उसे लगता है कि पिछली बार जहां तक महागठबंधन पहुंच चुका था, उससे आगे बढ़ने की इस बार पूरी संभावना है। इसलिए कि लोकसभा चुनाव में भाजपा की जो हालत हुई है और पहली बार विपक्षी दलों का इंडिया ब्लॉक मजबूत हुआ है, उसका अतिरिक्त लाभ Bihar में आरजेडी के नेतृत्व वाले महागठबंधन को मिल सकता है। इसलिए Tejashwi यादव के लिए मत चूको चौहान वाली स्थिति दिख रही है। Tejashwi भी अपनी ओर से मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं। लोकसभा चुनाव में ही उन्होंने 200 से अधिक जनसभाओं को संबोधित किया था। विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखकर ही वे 10 सितंबर से आभार यात्रा पर निकलेंगे। पिछले विधानसभा चुनाव के वक्त लालू प्रसाद यादव नहीं थे। संयोग से इस बार उनका भी साथ Tejashwi यादव को मिला है। भले ही लालू चुनाव प्रचार के लिए न जाए, लेकिन रणनीति बनाने में वे Tejashwi की मदद तो करेंगे ही। लालू सियासी रणनीति के धुरंधर माने जाते हैं। हवा को रुख मोड़ना कोई उनसे सीखे, इसके लिए दो ही उदाहरण काफी होंगे। साल 2015 में Nitish कुमार के जेडीयू और आरजेडी महागठबंधन बनाकर विधानसभा का चुनाव लड़ रहे थे। लालू तब जमानत पर बाहर आए थे। आरजेडी के साथ नीतीश को जोड़ने की रणनीति लालू यादव ने ही बनाई थी। चुनाव के दौरान आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने आरक्षण की समीक्षा को लेकर बयान दिया। लालू ने इसे मुद्दा बना दिया। उन्होंने कहना शुरू किया, भाजपा आरक्षण विरोधी है। भागवत का बयान इसका संकेत है। चुनावी माहौल Bihar में तब बदल गया जब 2014 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने 40 में 22 सीटों पर अकेले कब्जा जमा लिया था। महागठबंधन की सरकार बन गई। इस साल लोकसभा चुनाव में भी लालू ने आरक्षण और संविधान पर खतरे का मुद्दा उछालकर न सिर्फ BJP को बैकफुट पर पहुंचा दिया, बल्कि 400 पार सीटों का नारा लगाने वाली BJP को बहुमत तक भी पहुंचने के लिए मुश्किल खड़ी कर दी। 2020 में विधानसभा चुनाव के वक्त लालू नहीं थे, तब भी Tejashwi ने महागठबंधन के विधायकों की संख्या 110 तक पहुंचा दी थी। इस बार लालू साथ हैं तो 2015 की पुनरावृत्ति कोई बड़ी बात नहीं होगी। BJP का सदस्यता अभियान कुछ समय छोड़ दें तो भाजपा Nitish कुमार के साथ लगातार सत्ता में रही है। इसके बावजूद भाजपा नेतृत्व के स्तर पर नीतीश या लालू के बरक्स कोई चेहरा खड़ा नहीं कर पाई है। सुशील मोदी में नेतृत्व के निखार की भरपूर संभावना थी, लेकिन उन्होंने स्वतः नीतीश का पिछलग्गू बनना पसंद किया। नतीजतन पार्टी भी उस हिसाब से नहीं पनपी जितनी संभावना थी। पार्टी में अगर चमक आई भी तो 2014 में नरेंद्र मोदी के चेहरे की वजह से भाजपा संगठन के स्तर पर यादव, वैश्य, कुशवाहा कार्ड ही खेलती रह गई। उसकी Bihar में जो भी ताकत है वो स्थानीय स्तर पर किसी कोशिश का परिणाम नहीं है, बल्कि नरेंद्र मोदी के चेहरे की वजह से लोगों को भाजपा के प्रति बढ़ते आकर्षण का नतीजा है। इसलिए भाजपा ने सदस्यता बढ़ाने का टास्क प्रदेश नेतृत्व को सौंपा है। इसके लिए पार्टी का Bihar में अभियान कल से चालू हो गया है। कल इस बाबत भाजपा के सांसदों, विधायकों का महाजुटान भी हुआ था। जेडीयू का निरीक्षण अभियान भी चल रहा है। विधानसभा में फतेह के लिए जब दूसरे दलों ने तैयारी शुरू कर दी है तो जेडीयू कैसे पीछे छूटता। जेडीयू और Nitish कुमार एक दूसरे के पर्याय हैं। Bihar के ज्यादातर लोग जेडीयू से ज्यादा नीतीश को ही जानते हैं। नीतीश ने अभी अपने संगठन को चुस्त दुरुस्त किया है। उन्हें दूसरों से ज्यादा अपने काम पर भरोसा है। जिस तरह योजनाओं के कार्यान्वयन में तेजी लाने की हर जुगत कोशिश कर रहे हैं वो ऐसे ही नहीं है। नीतीश जानते हैं कि वे किसी बिरादरी की वजह से सत्ता में 18 से 19 साल से कायम नहीं है, बल्कि जनता के लिए किए गए कामों का यह प्रतिफल है। इसलिए उन्होंने काम की गति बढ़ा दी है। कम बोल रहे हैं लेकिन वे लगातार काम कर रहे हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।